A R R engine show ये चैनल को सभी का धन्यवाद। आज मैं बता रहा हूँ Sudhir 10 के वी का साइलेंट जनरेटर का इंजन ऑयल कैसे चेंज करना है, फ्यूल फिल्टर कैसे चेंज करना है, हम अभी बताऊंगा, एक्सप्लेन करूंगा सारे। चलो हम जनरेटर के पास देखेंगे। ये है जनरेटर है 10 के वी का Sudhir जनरेटर है। अभी इंजन को तरफ जाएंगे। ये इंजन है, देखो छोटा से लगेगा फिर अच्छे से हमको पावर जनरेट करके दे देगा। ये 10 के वी का जनरेटर है। ये है पैनल बोर्ड, ये एकदम स्मार्ट पैनल बोर्ड लग रहा है, अच्छे से है। ये है इमरजेंसी स्टॉप बटन है। ये है पैनल बोर्ड, ये एकदम पावर जनरेटर लिखा है। ये टोल फ्री का नंबर भी है। ये है हम अंदर की तरफ ये वायरिंग कैसे दिया है, हम सर्किट को एक बार चेक करेंगे। ये पूरा सेंसर का सर्किट है। ये देखो सेंसर, सेंसर का सर्किट अच्छे से दिया है। ये एक देखो अच्छा अच्छा वायर को हम लोग कनेक्ट करके दिया है। हम भी अच्छे से हम कनेक्ट करके चेक करना है। इसमें दो दो फ्यूज़ भी आता है, उसको भी चेक करना है। ये है एमसीबी है, ये ऊपर वाला दो है वो फ्यूज़ है। एक एक बार फ्यूज़ भी जल जाता है, उसी टाइम में हमको जानकारी होना चाहिए उसको फ्यूज़ जला है नहीं है, हम चेक करेंगे। हमको डिस्प्ले में दिखा, दिखा जाएगा हमको फ्यूज़ जला है नहीं है। ये है इंजन। अभी सर्विस कैसा करना है, ऑयल कैसा हम आउट कर देंगे। अभी सबसे पहले डिपस्टिक के पास जाएंगे। ये है डिपस्टिक है, लुब्रिकेशन ऑयल का डिपस्टिक है। हम ऑयल लेवल कितना है इसमें चेक कर सकता है। अभी ऑयल कैसा है हमको ये डिपस्टिक से हम दो तीन ड्रॉप ऑयल लेके हम चेक करेंगे। अभी इंजन ऑयल दो तीन ड्रॉप ले लिया, अभी हाथ से हम चेक करेंगे इसको। ये देख इंजन ऑयल पूरा पतला हो गया, हम चेंज कर देंगे इसको। इसमें एक नीचे एक वॉल दिया है, ये वॉल को हम ऑन कर देगा तो बाहर की तरफ ये पाइप के थ्रू बाहर आ जाएगा। ये है इंजन ऑयल का ऑन करने वाला वॉल है। अभी ऑन कर देंगे, हम बाहर की तरफ आ जाएगा, हम उधर से आउट कर देंगे इंजन ऑयल को। इसमें पाँच लीटर इंजन ऑयल रहता है, उसको बाहर की तरफ ये पाइप के थ्रू बाहर आ रहा है। देखो कि अच्छे से बाहर आ रहा है, अच्छे से जनरेशन भी दिया है, अच्छा फैसिलिटी है इसी Sudhir जनरेटर में। ये ऊपर से ढक्कन है, हम लोग इंजन ऑयल भरने के लिए इसको इस्तेमाल करता है। इसको हम ये नट को खोल के हम ऊपर से हवा देने के लिए रास्ता दे देंगे। अच्छे से हम अभी ज़्यादा के ज़्यादा हम इंजन ऑयल आ जाएगा। उसके बाद हम इंजन ऑयल बाहर आने के बाद हम इंजन ऑयल भर देंगे।
अभी अगला बार जाएँगे, हम फ़िल्टर को निकाल देंगे, इसको ऑयल फ़िल्टर को, और दूसरा नया ऑयल फ़िल्टर डाल देंगे। इसको क्लैंप के थ्रू लूज़ करना है, उसके बाद हाथ से घुमा के घुमा के निकलना है। ये है नया फ़िल्टर है, ये लुब्रिकेट फ़िल्टर है। इसको इंजन को नीचे के तरफ़ में फिट होता है, वो पुराना वाला निकल के ये नया वाला जोड़ देंगे। इसके ऊपर लिखा है लुब्रिकेशन फ़िल्टर। ये लुब्रिकेशन फ़िल्टर हम नीचे की तरफ़ वो पुराना वाला निकल के हम नया वाला डाल देंगे, पुराना वाला हम निकाल देंगे। ये पुराना वाला निकल के ये है पूरा जम गया होगा, धूल ये वो पूरा ख़राब हो गया होगा ये फ़िल्टर, इसलिए हम अच्छे से नया वाला फ़िल्टर डाल के हम जनरेटर को इस्तेमाल करेंगे। अभी नया फ़िल्टर जोड़ देंगे। देखो नया फ़िल्टर कैसे जोड़ रहा हूँ, अच्छे से जोड़ना है, अच्छे से टाइट करना है। हम स्पैनर से भी टाइट करने की ज़रूरत नहीं है, हाथ से भी टाइट करेगा तो भी चलता है, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छे से हाथ से टाइट कर लो, बस इतना ही। अभी हम नीचे वाला वाल को बंद कर देंगे, चैम्बर चैम्बर वाला वाल को बंद कर देंगे। उसके बाद इंजन ऑयल भर देंगे ऊपर से। यह है इंजन ऑयल भरने के लिए दिया है, ऊपर से ये एक नट था उसको खोल दिया। अभी इंजन ऑयल भरेंगे इसमें। इसमें इंजन ऑयल भरना है पाँच लीटर, twenty W forty proper वही इस्तेमाल करना है। इंजन ऑयल भरने के बाद डिपस्टिक को हम नाप के चेक करेंगे। इसमें दो कट रहता है, दोनों कट का बीच में हम इसको लेवल रखना है। उसके बाद डिपस्टिक हम सेम एज it is लगा देंगे। डिपस्टिक लगाने के बाद अभी अच्छे से हम ऊपर वाला नट खोला है वो उसको भी हम जोड़ देंगे। ऊपर वाला अच्छे से जोड़ देंगे। ये वेवापोरेशन आता है ऊपर की तरफ, वेवापोरेट होता है, उसी टाइम में इंजन इंजन का इंजन ऑयल भी लीक होता है, इसलिए अच्छे से इसको टाइट करना है। अच्छे से इसको टाइट करने के बाद हम जाएँगे एयर फिल्टर की तरफ।
ऑयल फ़िल्टर का बाद में देखेंगे, अभी डीजल फ़िल्टर चेक करेंगे। डीजल फ़िल्टर भी हम चेंज कर दिया। ये है डीजल फ़िल्टर है, ये डीजल फ़िल्टर है, ये डीजल फ़िल्टर हम चेंज कर दिया है। ये डीजल फ़िल्टर को ऊपर की तरफ हम डीजल फ़िल्टर में अभी डीजल नहीं है, हम हम क्या करना है, ये पाइप टैंक से थ्रू आता है और एक पाइप उधर एफ़ आई पी में जाता है। एफ़ आई पी की तरफ एक सत्रह नंबर का नट होता है, उसको लूज़ करना है। ये फ़िल्टर के ऊपर फीड पंप जैसे है, उसको हम लोग दबाना है। उसी टाइम में फ़िल्टर का फ्यूल पूरा भर जाता है। उसके बाद हम दबाते दबाते वो सत्रह नंबर नट को हम टाइट करना है। टाइट करने के बाद हम स्टार्ट कर देगा तो स्टार्ट हो जाता है, नहीं तो बिल्कुल ये स्टार्ट नहीं होता है। ये है इंजेक्टर का पाइप है, दो हाई प्रेशर लाइन है। ये है एफ़ आई पी से कनेक्ट है इंजेक्टर को, ये एफ़ आई पी है। ये है सत्रह नंबर नट है, अभी दिखा रहा हूँ देखो सत्रह नंबर नट। वो सत्रह नंबर नट को हम लूज़ करके उधर फीडिंग करना है पंप को, फिल्टर के ऊपर वाला। ये है एयर फिल्टर। एयर फिल्टर कैसा कैसा निकलना है अभी देख लेना। सत्रह नंबर स्पॉनर लेके ये नट को लूज़ करना है। इसका दो वॉशर होता है, वो दोनों वॉशर को हम निकल के आराम से ऊपर वाला ढक्कन को हम खींच लेंगे। ऊपर वाला ढक्कन के साथ ये वॉशर भी आ गया। अभी देखो, अभी निकलने के बाद अंदर वाला एयर फिल्टर निकल देंगे। ये एयर एयर फिल्टर है, हम नया नहीं है, अभी इसी का साफ करके हम यही जोड़ रहा हूँ। देखो अच्छे से, इसको अच्छे से हवा से हम साफ कर देंगे। साफ करने के बाद सेम एज it is ऐसे ही जोड़ देंगे, ये ऐसे ही जोड़ देंगे। इसको ढक्कन लगाना है। ढक्कन लगाने के बाद दो वॉशर लगाना है। दो वॉशर लगाने के बाद सेम सत्रह नंबर को नट को लगा के टाइट कर देंगे अच्छे से। ये है एयर फिल्टर है, अच्छे से हम टाइट कर देंगे। ये एयर फिल्टर का साफ करने का तरीका है। एयर फिल्टर साफ कर लिया, उसके बाद हम जाएंगे कूलेंट की तरफ। इसका छोटा से जनरेटर है, इसका रेडिएटर दिया है, कूलेंट वाला रेडिएटर। ये रेडिएटर ऊपर की जनरेटर की ऊपर की तरफ ढक्कन दिया है। ये ढक्कन खोलने के बाद रेडिएटर का कैप दिखेगा, वही कैप को हम निकल के इसका कूलेंट चेक करेंगे। इसका कूलेंट है नहीं है क्या है, हम इसका कूलेंट चेक कर लेंगे। देखो अभी कूलेंट है ग्रीन कलर में। हम दोबारा इसको क्या करना है, same as it is coolant भरा है तो सेम एज it is ढक्कन लगा देंगे।
ये ढक्कन लगाने के बाद ऊपर वाला कैप को भी सेम ऐसे ही लगा देंगे। अच्छे से लगा दिया ना, अच्छे से लगाना है इसको। लगाने के बाद रेडिएटर की तरफ जाएंगे इंजन के पास। ये है रेडिएटर है, ये रेडिएटर का देखो पाइप पूरा इंजन की तरफ लगाया है। ये है सील कटा है नहीं है, ये पूरा चेक करना है। ये पाइप वोस बोलता है इसको, वोस, ये वोस को पूरा कटा है नहीं है चेक करना है। ये है पैनल बोर्ड, ये इंजन, ये सारे servicing हो गया। इंजन ऑयल चेंज कर लिया, फिल्टर चेंज कर लिया, डीजल फिल्टर चेंज कर लिया, एयर फिल्टर भी हम साफ करके लगा दिया। ये है कूलेंट वाला भी हम चेक कर लिया, स्टार्ट कर दिया, देखो स्टार्ट हो गया। अभी जनरेटर अच्छे से चल रहा है, अभी अभी कोई दिक्कत नहीं है। एक बार servicing करने के बाद 500 घंटा चला सकता है, 500 घंटा कोई दिक्कत नहीं है इसमें। पैनल बोर्ड में सारे दिखाता रहेगा, आवर्स सारे रीडिंग सब कुछ। इसमें देखो टोल फ्री नंबर भी दिया है, twenty four into seven customer support भी दे देगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसी नंबर को कॉल करके कस्टमर से भी डाउट हम लोग क्लैरिफाई कर सकते हैं। ये है Sudhir 10 KVA Silent Generator है। ये अच्छे से जनरेटर है, अच्छा पावर जनरेट करता है। Sudhir जनरेटर है, अभी स्टार्टिंग में रखा है। अभी देखो।